सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम है सुमन और मैं हूँ पेशे से हिंदी और योगा टीचर। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है, उत्तराखंड के D.El.Ed के फॉर्म भरे जा रहे हैं। फॉर्म भरे जा रहे हैं 6 अप्रैल से और अंतिम तिथि है 26 अप्रैल। तो निश्चित रूप से जो बच्चे पहली बार इस फॉर्म को भर रहे हो उनके मन में ये प्रश्न होगा कि जो D.El.Ed का Exam Pattern है और जो syllabus होगा वो किस प्रकार से होगा। यानी कि उनके मन में क्वेश्चन होंगे कि कितने घंटे का पेपर होगा, कितने मार्क्स के होंगे और क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, और जो syllabus है यानी कि क्या-क्या आपके पास एग्जाम में आने वाला है, क्या आपने पढ़ना है और किस चीज़ को आपने ज़्यादा महत्व नहीं देना है, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। परंतु उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर कंटेंट अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि मैं अपने इस चैनल के माध्यम से, जिसका कि नाम है Teaching और Learning Hub, इसमें टीचिंग, लर्निंग और टीचिंग से संबंधित, एजुकेशन से संबंधित जितनी भी लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट्स होती है वो देती रहती हूँ। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो और जान लेते हैं कि इस साल उत्तराखंड के D.El.Ed का Exam Pattern और syllabus क्या होगा। तो आइए बच्चों, डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं हम अपने D.El.Ed के syllabus और Exam Pattern को। Exam Pattern की अगर मैं बात करूं तो इसमें आता है बेसिकली आपका MCQ type of question, जिसे कि कहते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, या दूसरी सरल भाषा में कहूँ ऑब्जेक्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन। होता क्या है कि आपके पास एक प्रश्न दिया जाएगा और प्रत्येक प्रश्न के दिए जाएंगे आपको चार विकल्प। जो सही विकल्प होगा उसे आपने OMR sheet पे, आंसर शीट पे काले काले गोले या नीले पेन से गोले भरने हैं और वो आपका सही उत्तर माना जाएगा। ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके पास आएंगे। अब बात करते हैं कि टोटल क्वेश्चंस बेसिकली आएंगे कितने। तो टोटल क्वेश्चंस इसमें आते हैं बच्चों आपके पास 200, 200 क्वेश्चंस आपके पास आते हैं और इन 200 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको दिए जाते हैं ढाई घंटे। ठीक है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके जो पेपर होने वाला है वो होगा आपका 25 मई को, और पेपर जो होगा वो सुबह की शिफ्ट में होगा। 10 से लेकर 12:30 बजे तक आपका ये एग्ज़ाम होगा। तो ये एक ही पेपर होगा और एक ही पेपर में सारा syllabus आपका कवर हो जाएगा। तो ये तो हो गई सामान्य जानकारी पैटर्न के बारे में। अब बात कर लेते हैं बच्चों कि इसमें syllabus क्या है, क्या पढ़ना है और क्या-क्या आपको आएगा आपके पास। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो पूरा पेपर है वो आने वाला है आपका 200 नंबर का। तो यानी कि जो प्रत्येक सेक्शन आएगा वो आएगा आपके 50-50 नंबर का। ठीक है, तो इसमें बेसिकली चार मुख्य सब्जेक्ट आपके पास आने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम जनरल नॉलेज। तो जनरल नॉलेज आएगा इसमें, जिसमें कि आपके पास आएंगे 50 क्वेश्चन और 50 मार्क्स के ये टोटल क्वेश्चन होंगे। यानी कि कहने का तात्पर्य क्या है कि प्रत्येक प्रश्न होगा आपका एक नंबर का। ठीक है, दूसरा है आपका रीजनिंग, यानी कि तर्क शक्ति से संबंधित, बौद्धिक शक्ति से संबंधित जो प्रश्न आएंगे वो भी आएंगे आपके 50 नंबर के और 50 क्वेश्चन इसमें आएंगे 50 नंबर के। थर्ड है आपका मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स यानी कि आपको पता ही है मैथ्स इत्यादि गणित से संबंधित इसमें प्रश्न आएंगे, ये भी होंगे आपके 50 क्वेश्चन और 50 नंबर के। लास्ट आ जाता है आपका टीचिंग एप्टीट्यूड, 50 क्वेश्चन और 50 मार्क्स। तो टोटल हो गया बच्चों आपके 200 नंबर का। अब बच्चों का प्रश्न होता है कि क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, तो बच्चों इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। प्रत्येक सही प्रश्न के उत्तर देने पे आपको पूरा मिलेगा एक नंबर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं बच्चों कि बेसिकली ये जो जनरल नॉलेज, ये चार सब्जेक्ट है, इसमें आपने बेसिकली पढ़ना क्या क्या है, ठीक है। तो जनरल नॉलेज की अगर मैं बात करूं बच्चों, तो सबसे पहले तो आप ये फोकस कर लीजिए, जैसा कि आपको पता ही है कि D.El.Ed बेसिकली स्पेसिफिक जॉब है उत्तराखंड के लोगों के लिए और उत्तराखंड के लिए। तो इसमें ज़्यादातर जो जनरल नॉलेज पूछा जाता है वो उत्तराखंड से रिलेटेड पूछा जाता है, ठीक है। दूसरी बात करते हैं बच्चों कि अगर आपने इसके अतिरिक्त भी जनरल नॉलेज पढ़ना है, वैसे तो जनरल नॉलेज का तो कोई सिलेबस नहीं है, मैं ये बता दूं आपको, परंतु जो आप हर एग्ज़ाम में देखेंगे, कॉम्पिटिटिव जितने भी एग्ज़ाम हैं उनमें चार पांच टॉपिक ऐसे होते हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी इत्यादि के, जो हर जगह पूछे जाते हैं। जैसे हिस्ट्री की मैं बात करूँ तो आप नेशनल मूवमेंट ज़रूर पढ़िएगा, यानी कि जो भारत की आज़ादी की जो लड़ाई थी और जो वर्ल्ड वार थे ना, first world war, second world war, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। तो अगर आप इस यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली आएंगे और अगर आप पढ़ेंगे तो आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी। इसके अतिरिक्त आप जितना भी अपना स्कोप जनरल नॉलेज में बढ़ा सकते हैं वो आपके अपने ऊपर है, ठीक है। तो जो भी हिस्ट्री, पॉलिटिकल और करंट अफेयर्स इत्यादि में हो रहा है और पिछले एक डेढ़ साल में जो भी हुआ है करंट अफेयर्स वो ज़रूर पढ़ेंगे, तो I am sure कि आप जीके को क्रैक कर लेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों रीजनिंग और मैथमेटिक्स। बच्चों रीजनिंग और मैथमेटिक्स इसमें ऐसा पोर्शन है कि यही यहाँ पे सबसे ज़्यादा नंबर काटता भी है और सबसे ज़्यादा नंबर बढ़ते भी हैं, क्योंकि देखो जीके निकालना और टीचिंग एप्टीट्यूड निकालना तो सारे बच्चों के लिए ईजी हो जाता है, परंतु सबसे टफ होता है रीजनिंग और मैथमेटिक्स का, क्योंकि ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है, इसमें टाइम सबसे ज़्यादा लगता है। तो इसकी प्रैक्टिस के लिए तो मैं यही कहूँगी कि भाई देखो ये तो पूरा प्रैक्टिस बेस्ड सब्जेक्ट है, जिसने अच्छे से प्रैक्टिस करी होगी उसके फटाफट ये निकल जाएगा। इन केस जिन बच्चों ने नहीं प्रैक्टिस करी है तो उनको मैं यही सजेस्ट करूँगी कि पिछले चार पाँच सालों के जो भी क्वेश्चंस पेपर हैं D.El.Ed से संबंधित, रीजनिंग मैथमेटिक्स से संबंधित, उनको आप सॉल्व कर लीजिए, मॉक टेस्ट क्वेश्चन पेपर वगैरह सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। तो उससे आपका क्या होगा, आपको थोड़ा बहुत आइडिया तो लगेगा क्वेश्चन पेपर का और थोड़ी बहुत अच्छी स्पीड भी बन जाएगी कम समय में, ठीक है। लास्ट बात कर लेते हैं बच्चों टीचिंग एप्टीट्यूड की। तो टीचिंग एप्टीट्यूड बेसिकली थोड़ा सा अलग सब्जेक्ट है, परंतु कुछ अलग नहीं है, ये कम्प्लीटली शिक्षा से संबंधित सब्जेक्ट है। जैसा कि आपको पता ही है बच्चों कि जितना भी बीएड, D.El.Ed, बीटीसी इत्यादि जो भी हम कहते हैं एंटिटी, ये वास्तव में है क्या? ये वास्तव में है एक टीचिंग शिक्षण पद्धति, यानी कि ये ये बताता है कि आप भविष्य में कितने अच्छे टीचर बनेंगे। तो अच्छे टीचर बनने के लिए सिर्फ आपको पढ़ाना ही अच्छा नहीं होता है, अपितु तो बच्चे की साइकोलॉजी, उसके बिहेवियर और उसके माइंड को समझना भी एक अच्छे टीचर की पहचान होती है। तो वही क्वेश्चन आपके इस टीचिंग एप्टीट्यूड के पेपर में आते हैं। तो ये ज़्यादातर ज़्यादातर बिहेवियर टाइप ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, कि मतलब किस सिचुएशन में आप बच्चा अगर कोई इस तरीके से रिएक्ट करना कर रहा है तो एज ए टीचर आप कैसे रिएक्ट करोगे। जैसे उदाहरण के लिए मैं बता देती हूँ कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। मान लीजिए अगर आपका बच्चा होमवर्क करके नहीं आया तो आप एज ए टीचर क्या करोगे? क्या आप उसे पनिशमेंट दोगे? क्या आप उसे प्रिंसिपल के पास ले जाओगे? क्या आप उसकी कॉपी में नोट लिख के दोगे या उसे क्लास से बाहर कर दोगे? या आप एज ए अच्छे टीचर उस बच्चे से बात करोगे, उसकी काउंसलिंग को करोगे और जानने की कोशिश करोगे कि उसने होमवर्क क्यों नहीं किया। तो बताओ कौन सा ऑप्शन अच्छा है? भाई चौथा ऑप्शन ज़्यादा अच्छा है ना, कि आप बच्चे से बात कर रहे हैं, उसकी प्रॉब्लम को समझने की कोशिश कर रहे हैं। टीचर का काम क्या होता है? प्रॉब्लम को सॉल्व करना, है ना। तो जो पहला ऑप्शन होगा कि क्लास से बाहर कर देंगे, प्रिंसिपल के पास ले जाएंगे, वो सब अब पुराना मेथड हो गया। तो सही मेथड यही है कि अप्रोच करना, बच्चे से बात करना, उससे पूछना। तो बच्चों इस टाइप के क्वेश्चंस आपके टीचिंग एप्टीट्यूड में आएंगे। इसके साथ साथ बच्चों मैं ये कहना चाहती हूँ कि टीचिंग एप्टीट्यूड मेरा सब्जेक्ट है और पॉलिटिकल साइंस भी मेरा ही सब्जेक्ट है। तो हो सकता है कि आने वाले भविष्य में मैं इससे जुड़े हुए कुछ वीडियो लेके आऊँ। कोशिश करूँगी कि मैं आपके कुछ क्वेश्चन पेपर वगैरह को सॉल्व करके आपके इस D.El.Ed की तैयारी करा दूँ, ठीक है। तो आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना ताकि जब भी वीडियो बनाऊँ आपको मिल जाए। और बच्चों सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर जो बच्चे पहली बार इस बार D.El.Ed का फॉर्म भर रहे हैं तो उनकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि किस प्रकार से आपके पास फॉर्म आएगा और किस प्रकार से आपके पास OMR sheet आएगी, क्योंकि बच्चे इसे भरते हुए और इसे फिल करते हुए बहुत सारी गलतियां कर देते हैं। तो बच्चों जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो प्रत्येक प्रश्न होगा उसके होंगे आपके पास चार विकल्प। तो होता क्या है कि आपके पास मिलती है एक बुकलेट, ठीक है, क्वेश्चन पेपर बुकलेट मिलेगी और उसके अंदर ही मिलती है आपको रेड कलर की OMR sheet. तो OMR sheet तो क्या करना है आपने, एग्ज़ाम जब छोड़ के आएंगे तो वही दे देनी है। क्यों? क्योंकि वो आपकी आंसर शीट भी होती है और जो बुकलेट होती है वो आप घर लेके आ सकते हैं। अब दूसरी बात मैं ये बताती हूँ कि जब आपने आ, कोई कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना है तो कैसे करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। मान लीजिएगा कि आपके पास क्वेश्चन आया है कि बताओ बंगाल का विभाजन कब हुआ, तो आपके पास ये चार विकल्प आएंगे बुकलेट में, 1907, 1908, 1905 और 1910। तो बताओ कब हुआ था बंगाल का विभाजन? बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 में। तो अब आपने क्या करना है, जो आपको OMR sheet मिलेगी ना रेड कलर की, आप देखेंगे कि उसमें जैसे मान लीजिएगा कि आपका क्वेश्चन नंबर वन होगा तो आपके इस तरीके से चार गोले दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपने क्या करना है, जो सही गोला होगा उसको आपने केवल भरना है, बाकी गोलों को ऐसे ही छोड़ देना है। तो जैसा कि इसका ऑप्शन है सी 1905, तो इस तरीके से उसे ब्लू या ब्लैक पेन से आपने इसे भर देना है। तो मैं ये इसलिए बता रही हूँ कि जो बच्चे पहली बार फॉर्म भर रहे हैं उनके लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। और ये भर देना है और इसी तरीके से सारे क्वेश्चन में आपने यही चलाना है। उसके बाद जैसे ही आपका एग्ज़ाम फिनिश होगा, ओ एम आर शीट को आपने एग्ज़ाम हॉल जो टीचर्स होंगे उनको देनी है और बुकलेट को अपने पास लेके आ सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों बस यही जानकारी थी Exam Pattern और Syllabus की D.El.Ed के बारे में। उम्मीद करती हूँ आपके लिए जानकारी बहुत ही हेल्पफुल रही होगी और इस वीडियो के माध्यम से आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो गया होगा कि किस तरीके से आपके पास Exam Pattern आएगा। अगर हेल्पफुल हुई है और जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए जल्दी जल्दी, क्योंकि मैं अपने इस चैनल के माध्यम से, जिसका कि नाम है Teaching & Learning Hub, मैं टीचिंग लर्निंग से संबंधित काफ़ी अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो डालती रहती हूँ और जो भी एजुकेशन में नया अपडेटेड होता रहता है उसकी जानकारी भी मैं अपने इस चैनल के माध्यम से देती रहती हूँ। तो बस बच्चों, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, क्योंकि जब आप मेरे चैनल को एक लाइक और शेयर देते हैं तो मेरा वीडियो रैंक करने लगता है और इस वीडियो के माध्यम से और भी बच्चों को हेल्प मिल पाती रहती है। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों। मिलेंगे मेरे कुछ नए अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद। सत्यमेव जयते। धन्यवाद।